श्रीमद् भगवद गीता छठा अध्याय। श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, जिसकी कर्मफल में आसक्ति नहीं और कर्मों को करता है वही संन्यासी और योगी है। केवल अग्नि का त्याग करने वाला संन्यासी नहीं है और केवल कर्मों को छोड़ने वाला योगी नहीं है। हे अर्जुन, जिसको संन्यासी कहते हैं उसी को कर्मयोगी जानो, क्योंकि संकल्पों के त्यागे बिना कोई भी योगी नहीं हो सकता। जो मुनि योग की प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उनके लिए उनका साधन कर्म ही है और उनके योगी होने पर उनके ज्ञान पूर्ण होने का साधन उसके चित्त का समाधान है। जब मनुष्य विषय और कर्मों की आसक्ति से छूट गया और संपूर्ण वासनाओं का उसने त्याग कर दिया, उसी समय वह योगारूढ़ कहा जाता है। जिसने विवेक का त्याग किया है वह स्वयं अपना शत्रु है। मन को जीतने वाला शांत स्वभाव मनुष्य की आत्मा शीत उष्ण, सुख दुख, मान और अपमान इसके होने पर भी अत्यंत स्थिर रहती है। जो निर्विकार हो गया है तथा जिसने अपनी इंद्रियों को वश में कर लिया है, जो मिट्टी, पत्थर और सोने को एक जैसा समझता है, वही योगी कहलाता है। कोमल हृदय, मित्र उदासीन, द्वेषी, मध्यस्थ द्वेष करने वाले, बंधु, साधु, पापी, इन सब में जो समान दृष्टि रखता है वही श्रेष्ठ है। योगी पुरुष मन और आत्मा को वश में करके वासनाओं और समस्त प्रपंचों को त्याग करके किसी एकांत स्थान में सबसे पहले कुश, फिर उसके ऊपर मद्रिकों का चर्म और उसके ऊपर वस्त्र बिछावें। स्थान ना तो बहुत ऊंचा हो और ना ही बहुत नीचा। उसी पर मन को एकाग्रचित करके और इंद्रियों को रोककर बैठना चाहिए। आत्मशुद्धि के लिए योग करना चाहिए। भयरहित होकर शांत चित्त से ब्रह्मचर्य का पालन कर मन को रोक कर भगवान में लगाएं, लीन हो जाएं। वही इस प्रकार मन को वश में करने योग्य योग का योगाभ्यास करते रहने में मुझ में रहने, निर्वाण पद और अंत में मेरे स्वरूप में लीन करने वाली शांति प्राप्त होती है, ऐसा भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं। हे अर्जुन, जो अधिक भोजन खाता है या अनेक दिन उपवास रखता है, बहुत सोता है, बहुत जागता है, उसको योग प्राप्त नहीं होता। जो उपर्युक्त आहार और विहार करता है, कर्मों का योग रीति से पालन करता है, जो यथा समय सोता है और जागता है, योग ऐसे पुरुष का दुख मिटा देता है। तब संयम को प्राप्त हुआ चित्त अपने आत्मा में स्थिर हो जाता है और सब कामनाओं से निवृत्त हो जाता है, तभी योगी मोक्ष पद को पा जाता है। जिस प्रकार वायु रहित स्थान में रखा हुआ दीपक चलायमान नहीं होता, उसी प्रकार योगी अपने चित्त को निश्चल रखकर उसका संयम करता है और अंतःकरण की समाधि लगाता है। जिस अवस्था में योगाभ्यास के कारण चित्त का वेग रुककर विषयों से पृथक होने लगता है और जब शुद्ध अंतःकरण से आत्मा को देखकर आत्मा में ही संतुष्ट होता है। जिस अवस्था में वह अत्यंत सुख को अनुभव करता है जो इंद्रियों द्वारा जाना नहीं जा सकता, केवल बुद्धि से जाना जाता है, जब वह योगी आत्मस्वरूप में स्थित होता है तो उससे विचलित नहीं होता। जिस अवस्था को पाकर फिर और कोई लाभ उसको नहीं जचता और जहाँ स्थित होने और कोई भी बड़ा भारी दुख उसे वहाँ से चलायमान नहीं कर सकता, ऐसी स्थिति को दुख संयोग वियोग कारक योग के नाम से जानना चाहिए। ऐसा योग निर्विकल्प चित्त से निश्चय ही करना चाहिए। संकल्प से उत्पन्न होने वाली समस्त कामनाओं को त्याग कर और मन में सकल इंद्रियों को चारों ओर से रोककर धैर्य के साथ बुद्धि को अपने अधीन कर धीरे धीरे विषयों से दूर हटे और भली भांति मन को आत्मा में स्थिर करके किसी पदार्थ की चिंता ना करें। यह चंचल और अस्थिर मन जिधर जिधर जाए उधर उधर से इसको हटाकर आत्मा के वश में करना चाहिए। इस प्रकार शांतचित्त तथा रजोगुण से रहित निष्पाप तथा ब्रह्म स्वरूप योगी को उत्तम सुख प्राप्त होता है। इस रीति से निरंतर योगाभ्यास करने वाला योगी समस्त पापों से छूटकर सहज ही उस परम सुख को पा लेता है जो ब्रह्म के संयोग से मिलता है। जिसका मन योग में स्थित हो गया उसकी दृष्टि में सर्वत्र समान हो जाता है। वह सब प्राणियों में अपने को और अपने मन में सब प्राणियों को देखता है। जो सब में मुझको और मुझमें सबको देखता है उससे मैं अलग नहीं रहता और मुझसे वह अलग नहीं रहता। जो अभेद भाव में रहता है वह सब प्राणियों में स्थित मेरा मनन करता है। वह योगी चाहे जिस भी अवस्था में रहे मुझको मिल जाता है। हे अर्जुन, जो समस्त प्राणियों के सुख दुख को अपने सुख दुख के समान समझता है और सबको समभाव से देखता है वही योगी श्रेष्ठ है। अर्जुन ने कहा, हे मधुसूदन, आपने जो योग सिखाया सबको अपने समान देखें, सो मन के चंचल होने के कारण उसको दृढ़ स्थिति में अपने में नहीं देखता। हे कृष्ण, चंचल मन बड़ा ही हठी, पराक्रमी और दृढ़ है। इसको अधीन रखना तो मुझे वायु को बांधने के समान प्रतीत होता है। श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे महाबाहो, इसमें संदेह नहीं कि मन अति चंचल है और इसे वश में करना बड़ा ही कठिन है, तो भी इसे अभ्यास और वैराग्य से अधीन कर लिया जा सकता है। जिसका मन वश में नहीं है उसको योग अत्यंत दुर्लभ है, ऐसा मत है कि परंतु मन को वश में करने वाले साधन करते रहने से अभ्यास द्वारा इस योग को पा सकते हैं। अर्जुन ने कहा, हे श्री कृष्ण, जिसमें श्रद्धा तो है पर जो योग प्राप्त करने में सफल नहीं हुआ और जिसका चित्त योग से विचलित हो गया, वह योग की सिद्धि नहीं पाने से किस गति को जा पहुंचता है। हे महाबाहो, जिसका पहला आश्रय भी गया और ब्रह्म की प्राप्ति भी नहीं हुई, वह दोनों ओर भ्रष्ट होकर विच्छिन्न मेघ के समान नष्ट तो नहीं हो जाता? हे कृष्ण, मेरा यह संदेह आपको दूर ही करना पड़ेगा। इसको दूर करने वाला आपके अतिरिक्त और कोई नहीं है। श्री भगवान बोले, हे पार्थ, उसका यहाँ नाश नहीं होगा और परलोक में भी नहीं होगा, क्योंकि उत्तम कार्य करने वाले किसी मनुष्य की दुर्गति नहीं हो सकती। वह योग में असफल मनुष्य बहुत दिनों तक पुण्यवानों को प्राप्त करने वाले लोकों में वास करता है। वह बुद्धिमान योगियों के कुल में ही जन्म पाता है। इस प्रकार का जन्म पाना भी इस लोक में बड़ा ही दुर्लभ है। वह योगियों के वंश में जन्म लेकर पूर्व जन्म के बुद्धि संस्कार अर्थात आत्मज्ञान को पाता है। पूर्व जन्म में किसी गए और योगाभ्यास के बल से अनेक विघ्नों में पड़ने पर भी मोक्ष को प्राप्त हो जाता है। योग की यदि केवल इच्छा भी हो तो पुरुष शब्द ब्रह्म से परे जा पहुंचता है। बड़े श्रम और यत्न से जो योगाभ्यास करता है वह पापों से शुद्ध होकर अनेक जन्म में परिश्रम करके सफल हो जाता है और परम गति को पाता है। बड़े बड़े तपस्वियों से योगी श्रेष्ठ हैं, ज्ञानियों से भी योगी श्रेष्ठ हैं। इसलिए हे अर्जुन, तुम योगी बनो, केवल मुझ में ही मन लगाकर मेरी प्राप्ति के लिए मेरा bhajan करो। उसको समस्त योगियों के मध्य अत्यंत श्रेष्ठ माना जाता है। इति
इति श्रीमद्भगवद्गीता छठा अध्याय संपूर्ण।